आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GM study में। आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ भूगोल का चैप्टर नंबर तीसरा जल संसाधन। ठीक है, इससे जितने भी इंपॉर्टेंट MCQ question हैं वो सारे कवर करने वाले हैं। यानी अगर ये 20 आप लोग MCQ question कर लेते हो अच्छे तरीके से तो हमें नहीं लगता कि आपका एग्जाम में क्वेश्चन छूटने वाला है। ठीक है, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। और इससे पहले मैंने दो चैप्टर का वीडियो बना दिया है, आप लोग यदि नहीं देखे हो तो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में अवेलेबल है वर्मा गेस पेपर क्लास टेंथ के क्वेश्चन वाले प्लेलिस्ट में। ठीक है, आप लोग अच्छे से जाकर देख लीजिए और अच्छे से पढ़ाई कीजिए और तैयारी कर लीजिएगा। ठीक है, पहला प्रश्न देखिए यहाँ पर ध्यान से, क्या है आपका धरातल का कितना भाग जल से ढका हुआ है। देखिए आप इस प्रश्न को कितनों ही रट्टा मार लीजिएगा, ज़िंदगी में आपको याद नहीं होगा। सिंपल तरीके से मैं आपको समझाता हूँ, ऐसे एक बार में याद हो जाएगा। आपको क्या करना है, सबसे पहले आप लोग जानते होंगे कि पूरे पृथ्वी में भूभाग में अगर चार भाग अगर करें तो इसमें से क्या होता है, ये एक भाग, ये दो भाग और ये तीन भाग क्या है आपका जल है। यही तीन भाग में जल है और ये एक भाग में क्या है आपका भूभाग है, यानी पृथ्वी है। तो यहाँ किसके बारे में पूछा है, जल के बारे में पूछा है कि भूभाग के बारे में पूछा है, यानी ज़मीन के बारे में पूछा है। यहाँ पर देखिए जल के बारे में पूछा है, तो जब भी अगर जल के बारे में पूछे कितना भाग है तो टोटल कितना भाग है, तो टोटल एक दो तीन चार टुकड़ा है ना यहाँ पर पृथ्वी का, तो जितना टोटल भाग होता है उसको नीचे लिखा जाता है, याद रखिएगा। और टोटल भाग में कितना भाग में आपका पानी है, तीन भाग में पानी है, तो इसको ऊपर लिख दीजिएगा, यानी तीन चौथाई, याद रखिएगा यही आंसर है, तीन चौथाई यानी चार भाग में तीन भाग पानी है और एक भाग आपका पृथ्वी है। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। दूसरा क्वेश्चन क्या है, निम्नांकित में से जल की खराब गुणवत्ता का कारण नहीं है, यानी नीचे जो आपका यहाँ पर लिखा हुआ है इसके कारण जल का जो गुणवत्ता है उसकी क्वालिटी है खराब होने का कारण नहीं है। याद रखिएगा क्वेश्चन में क्या पूछा है, नहीं है, खराब, हाँ नहीं बोला है कि खराब हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर पहला क्या है, आसमान वितरण, दूसरा क्या है औद्योगिक अपशिष्ट, तीसरा क्या है रसायन, चौथा क्या है कीटनाशक। अगर इस ऑप्शन को देखिए तो यहाँ पर देखिए जल की जो क्वालिटी खराब होती है वो फैक्ट्रियों के अपशिष्ट पदार्थ से भी होती है। ठीक है, दूसरा यहाँ देखिए रसायन, यानी जो रसायन होते हैं, जो भी रसायन पदार्थ होते हैं, केमिकल होते हैं, उसको अगर बहाया जाए तो उससे भी आपका क्या होता है, जल की क्वालिटी खराब होती है, उसकी गुणवत्ता। कीटनाशक जो होते हैं, ठीक है, कीटनाशक जो पदार्थ होते हैं, है ना, उससे भी खराब होता है, लेकिन आसमान वितरण से नहीं होता है क्योंकि इसमें कोई रिलेट नहीं कर रहा है कि जल से यहाँ पर इसका खराब होगा क्वालिटी। चलिए आगे नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं तीसरे नंबर पर। तीसरे नंबर पर क्या, किसने कहा कि बांध आधुनिक भारत के मंदिर है? सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी, भीमराव अंबेडकर, जवाहरलाल नेहरू। इसका उत्तर क्या होगा, जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि बांध आधुनिक भारत के मंदिर है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट फोर्थ नंबर क्वेश्चन। राज्य का नाम बताएं जहां हर घर में छत वर्षा जल संग्रह ढांचा बनाना आवश्यक है, यानी ऐसे राज्य का नाम बताना है जहां के छतों में, ठीक है, अगर इस तरीके से छत है तो वहां पर क्या होता है, वर्षा के जलों को एकत्रित करने के लिए क्या बनाया जाता है, एक ढांचा बनाया जाता है इस तरीके से, जिससे क्या होता है वहाँ पर जल जमा होते हैं और उससे वो लोग उस जल का उपयोग करते हैं, यानी संरक्षण करके। तो उसका उत्तर कौन से राज्य है, तो यहाँ पर देखिए इसका उत्तर होगा तमिलनाडु। तमिलनाडु में इस प्रकार से करते हैं। चलिए फाइव नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ किस राज्य में विश्व की सर्वाधिक वर्षा होती है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन का जो टाइपिंग है वो मिस प्रिंट हो गया है, यहाँ पर विश्व के जगह पर भारत होगा। ठीक है, यहाँ पर क्या होगा? भारत, याद रखिएगा। तो भारत के किस राज्य में सबसे अधिक वर्षा होती है? तो यहाँ पर इसका उत्तर क्या होगा? मेघालय। अब देखिए इसको ट्रिक से याद कीजिए। मेघ का मतलब होता क्या है? मेघ मतलब होता है बादल, ठीक है, और बादल से होती है वर्षा। इसका मतलब सबसे ज़्यादा वर्षा कहाँ होती है? मेघालय, यानी बादल में। इस तरह से आप इसको याद कर सकते हो ट्रिक के द्वारा। आगे बढ़ते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन, इंदिरा गांधी नहर किस क्षेत्र को पेयजल उपलब्ध कराती है? इंदिरा गांधी जो नहर है, ठीक है, वो किस क्षेत्र को पीने के लिए जल उपलब्ध कराती है? तो यहाँ पर देखिए इसका उत्तर क्या होगा? पश्चिमी राजस्थान, ठीक है। सेवन नंबर, निम्नांकित में से कौन सा अलवणीय जल का स्रोत है? ठीक है, अलवणीय जल और लवणीय जल समझ लीजिए। लवणीय जल मतलब जिसमें नमक की मात्रा होती है या फिर नमक घुला रहता है, जैसे समुद्री जल, वो लवणीय जल है। अलवणीय जल जो लिए पीने वाले जल होते हैं, ठीक है। तो बताना है कि इनमें से कौन अलवणीय जल का स्रोत है? भौम जल या फिर सतही जल या फिर वर्षण जल या इनमें से सभी। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ, भौम जल का मतलब होता है भूमि का जल। जैसे हम लोग कुएं की खुदाई करके जल निकालते हैं ज़मीन से, भूमि से, तो इस प्रकार के जल को कहते हैं भौम जल, ठीक है। तो क्या वो लवणीय है कि अलवणीय जल है? क्या उसमें नमक है? नहीं, तो वो अलवणीय होगा। इसके बाद हम लोग जानते हैं कि सतही जल, सतह का मतलब होता है कि ऊपरी सतह यानी पृथ्वी में जो जल होती है, जैसे तालाब के द्वारा जमा होता है या नदी के द्वारा जो जमा होता है, वो क्या लवणीय जल होता है? नहीं, अलवणीय जल होता है, ठीक है। अलवणीय मतलब जिसमें नमक नहीं हो, तो यानी पीने लायक है, तो ये आपका अलवणीय जल होगा। वर्षण जल मतलब वर्षा के जल, तो वर्षा के जल भी पीने वाले जल होते हैं, यानी उसमें नमक की मात्रा नहीं होती, यानी वो भी अलवणीय जल होते हैं। तो इसमें से जो उत्तर होगा वो सारे उत्तर हो गए, यानी इनमें से सभी। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। यहाँ पर देखिए एट नंबर क्वेश्चन क्या है, और अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ जो भी नए व्यूअर है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपके लिए रेगुलर वीडियो अपलोड होने वाले हैं और हो भी रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एट नंबर क्वेश्चन क्या है, जल दुर्लभता का कारण क्या है? कहने का मतलब है जल की कमी का कारण क्या है वो आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए बढ़ती जनसंख्या की बढ़ती आवश्यकताएं, या दूसरा है जल का असमान वितरण, या तीसरा जल संरक्षण का ना होना, या इनमें से सभी। देखिए जितनी ज़्यादा जनसंख्या बढ़ेगी उनको उतने चाहिए जल की मात्रा, तो ये भी है। दूसरा चीज़ यहाँ पर देखिए जल का असमान वितरण, इसका मतलब हो गया कि जल सीमित मात्रा में पीने वाले जल, ठीक है, समुद्री जल की बात नहीं कर रहे हैं, और जल का वितरण बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, यानी जनसंख्या बढ़ रही है तो उसका बंटवारा भी तो बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो जो चीज़ सीमित है और उसका बंटवारा ज़्यादा होगा तो सीधा बात है कि वो वो जल खत्म हो जाएगा, ठीक है। तीसरा नंबर क्या है, जल संरक्षण का ना होना, यानी जल का बचाव अगर हम लोग नहीं करेंगे तो भी जल दुर्लभता का कारण हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट नाइन नंबर, निम्नांकित में से किस क्षेत्र में लोग सिंचाई के लिए गूल अथवा कूल का निर्माण करते हैं? तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा पश्चिमी हिमालय में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट दसवां नंबर क्वेश्चन क्या है, नर्मदा बचाओ आंदोलन का संबंध है, यानी नर्मदा बचाओ आंदोलन का संबंध किससे है? सरदार सरोवर बांध से, या फिर भाखड़ा नांगल बांध से, या फिर रिहंद से, या फिर टिहरी बांध से। देखिए ये सारे बांध के नाम है, तो बताइए किससे है। तो यहाँ पर देखिए ये आपका सरदार सरोवर, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन, विश्व में जल के कुल आयतन का कितने प्रतिशत भाग अलवणीय जल है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, ठीक है। तो आपको बताना है कि कितने प्रतिशत अलवणीय जल है। देखिए लवणीय जल का मतलब मैंने अभी बताया कि वो नमक वाला पानी यानी समुद्री जल, ठीक है, समुद्री जल को हम लोग बोलते हैं लवणीय जल।
और अलवणीय जल का मतलब होता है पीने वाला जल, ठीक है, पीने वाला पानी। तो कितना प्रतिशत है वो आपको यहाँ पर बताना है। देखिए यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि कुल उपलब्ध जल में पीने लायक वाला जल कितना है। चलिए यहाँ पर आपका इसका जो उत्तर होगा वो है आपका दो दशमलव पाँच प्रतिशत, याद रखिएगा। चलिए आगे नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं बारह नंबर क्वेश्चन, निम्नांकित में से किस राज्य में बांस ड्रिप सिंचाई प्रणाली प्रचलित है? ठीक है, तो यहाँ पर देखिए इसका उत्तर होगा मेघालय में। यहाँ पर इसका उत्तर होगा मेघालय। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट तेरह नंबर क्वेश्चन, इनमें से किस नदी पर बहुउद्देशीय नदी परियोजना नहीं है? यानी बहुउद्देशीय क्या होता है? बहुउद्देशीय नदी परियोजना कहने का मतलब है बांध, ठीक है, जो हम लोग बांध बनाते हैं, बांध आप लोग अच्छी तरीके से जानते होंगे, जो नदियों को रोक कर, नदियों के पानी को रोक कर जो बांध बनाया जाता है उसी को ही बोला जाता है बहुउद्देशीय परियोजना। तो किस नदी पर नहीं है? महानदी, सतलुज ब्यास या नर्मदा या फिर यमुना? तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा यमुना नदी। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट फोर्टीन नंबर क्वेश्चन, निम्नांकित में से कौन ताज़ा पानी का स्रोत है? यानी ताज़ा पानी हमें किससे मिलता है? पहला ऑप्शन आपका भूतल अपवाह में, या फिर वर्षा से, या फिर भूजल से, या फिर इनमें से सभी। तो यहाँ पर आपको बताना है कि ताज़ा पानी का स्रोत हमें कहाँ से मिलता है। ऑब्वियसली आप लोग अच्छी तरीके से जाने हो जमीन के भीतरी भाग से, तो यानी भूजल से। तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा भूजल। चलिए आगे बढ़ते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन, इनमें राजस्थान की सबसे महत्वपूर्ण परियोजना कौन सी है? चंबल, भाखड़ा नांगल, नागार्जुन सागर या फिर इंदिरा गांधी नहर। अभी मैंने इस क्वेश्चन को करवाया था कि किस राज्य में इंदिरा गांधी नहर जो था उसके द्वारा पीने वाला जल की आपूर्ति करवाया जाता है, तो वो था आपका राजस्थान। तो यानी राजस्थान में ही ये आपका महत्वपूर्ण परियोजना को लागू किया गया था, इंदिरा गांधी नहर योजना। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, इनमें से किस परियोजना का मुख्य उद्देश्य बाढ़ नियंत्रण रहा है? हीराकुंड, भाखड़ा, चंबल या फिर कोसी। तो यहाँ पर देखिए इसका उत्तर क्या होगा, कोसी। चलिए आगे बढ़ते हैं सेवनटीन नंबर क्वेश्चन, भारत की नदियों पर अत्यधिक दुष्प्रभाव किसका पड़ा है? यानी भारत की जो नदियाँ है उस पर सबसे ज़्यादा दुष्प्रभाव किसका पड़ा है? बढ़ती जनसंख्या का, या नगरीकरण और औद्योगिकीकरण, या फिर कृषि आधुनिकीकरण, या फिर इनमें से सभी। देखिए सभी होगा, क्यों? जनसंख्या बढ़ रही है तो उसकी मांगे भी बढ़ रही है, उसकी ज़रूरत भी बढ़ रही है, और जो लोग हैं वो विषैले पदार्थ को यूज़ उतना ही ज़्यादा करेंगे जितना ज़्यादा वो लोग की जनसंख्या बढ़ेगी, जिसके कारण नदियाँ क्या होती है, दुष्प्रभाव हो जाती है। दूसरा कारण क्या है, नगरीकरण। कहने का मतलब है जो शहरीकरण होता है, ठीक है, उनके कारण भी होता है, औद्योगिकीकरण के भी कारण होता है। यानी औद्योगिकीकरण मतलब होता है फैक्ट्रियाँ होती है उन्हें औद्योगिकीकरण कहते हैं। तो फैक्ट्रियों के द्वारा जो विषैले पदार्थ होते हैं वो सीधा नदियों में बहाए जाते हैं। तीसरा कारण यहाँ पर कृषि आधुनिकीकरण। कृषि आधुनिकीकरण कहने का मतलब हम लोग खेती बाड़ी, आजकल के जो खेती बाड़ी करते हैं उसमें क्या करते हैं, कीटनाशक दवा जो डालते हैं वो भी बहकर नदी में जाते हैं, तो उसके कारण भी आपका ये दुष्प्रभाव होता है। इसीलिए ये सभी आपका आंसर होगा, यानी इनमें से सभी। आगे देखिए यहाँ पर अठारह नंबर क्वेश्चन में आपका चौदहवीं शताब्दी में किसने दिल्ली में श्री फोर्ट क्षेत्र में जल की सप्लाई के लिए हौज खास का निर्माण करवाया? तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा उन्नीस नंबर क्वेश्चन ध्यान से देखिए, निम्नांकित में से कौन सा वक्तव्य बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं के पक्ष में दिया गया तर्क नहीं है। यही क्वेश्चन स्टूडेंट को घुमा देता है। एग्जाम में तो वो पढ़ के अच्छे से जाते हैं, लेकिन क्या होता है वो लोग क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ते नहीं, अकबकी में हड़बड़ी में नहीं वर्ड को छोड़ देते हैं, जिस कारण से वो लोग हाँ वाला आंसर मार के आके और गलत कर देते हैं क्वेश्चन को। तो यहाँ पर देखिए क्या बोला है कि जो नीचे लिखा गया जो आपका यहाँ पर वाक्य है वो बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं के पक्ष में नहीं है, वो बताना है। तो बहुउद्देशीय परियोजना मैंने आपको बताया अभी, जो बांध बनाए जाते हैं नदियों को रोककर, उसी को बोला जाता है बहुउद्देशीय परियोजना, ठीक है। तो देखिए पहला कारण क्या है, बहुउद्देशीय परियोजनाएं उन क्षेत्रों में जल लाती है जहां जल की कमी होती है। यानी अगर बांध बनाया जाए तो वहाँ पर अगर बांध बनाएंगे तो वहाँ पर जो जल की कमी होगी वो भी दूर हो जाएगी, क्योंकि उस जमा हुए जल के द्वारा उसको कई शहरों तक पाइपलाइन के द्वारा पहुँचाया जा सकता है ना। दूसरा देखिए यहाँ पर बहुउद्देशीय परियोजनाएं जल बहाव को नियंत्रण करके बाढ़ पर काबू पाते हैं। जी हाँ, यानी नदियों के जो बहाव होते हैं या फिर उनके द्वारा जो बाढ़ आता है उसके भी बहाव को नियंत्रण किया जा सकता है इस परियोजना के द्वारा। तो ये तो हाँ है। आगे यहाँ पर देखते हैं तीन नंबर, बहुउद्देशीय परियोजनाओं से बृहत स्तर पर विस्थापन होता है और आजीविका खत्म होती है। नहीं, ये आपका गलत है, ठीक है, ये नहीं होगा। फोर्थ नंबर देख लेते हैं, बहुउद्देशीय परियोजनाएं हमारे उद्योग और घरों के लिए विद्युत पैदा करती है। जी हाँ, हमें इस परियोजना के द्वारा हमें बिजली प्राप्त होती है, क्योंकि जो बांध बनाया जाता है उस बांध में क्या होता है, प्लांट का निर्माण होता है, यानी वहाँ से बिजली हमें मिलती है, विद्युत मिलती है, ठीक है। तो ये तो होगा हाँ, यानी आपको यहाँ पर उत्तर क्या होगा, तीसरा नंबर, ठीक है, आपका उत्तर याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इस वीडियो का सबसे लास्ट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर देखिए सबसे लास्ट क्वेश्चन क्या है, जल की कमी के क्या कारण है। पहला ऑप्शन आपका अतिशोषण, दूसरा आपका अत्यधिक प्रयोग, तीसरा आपका समाज के विभिन्न वर्गों में जल का असमान वितरण, चौथा इनमें से सभी। तो यहाँ पर देखिए इसका उत्तर सभी होगा, क्योंकि समाज के विभिन्न भागों में या फिर विभिन्न वर्गों में जल का असमान वितरण करेंगे तो आपका जल तो बर्बाद होगा। दूसरा कारण अत्यधिक प्रयोग, यानी ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करेंगे तो भी बर्बाद होगा। अति शोषण भी करेंगे जल का, यानी ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में इसको पूरा बहाएंगे तो भी आपका जल की कमी होगी। यानी ये सारे क्वेश्चन आपको मैंने पूरे डिटेल से एक्सप्लेन करके मैंने आपको बताया। तो I hope आपको ये सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए होंगे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, आपको रेगुलर इसी तरह वीडियो कंटेंट प्रोवाइड होते रहेंगे, ठीक है। आज के वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय झारखंड।